एंजो जेप 10MG टेबलेट जो की बनाई जाती है संद फार्मासिटिका इंडेस्टिर एल्टिडी के दुवारा बनाई जाती है इसके अंदर एक ही दवाई डाले गए है ओक्जो पे जेपिंज 10MG डाला गया है और ये टेबलेट जो की 126 रुपिस का ये पूरा स्ट्रिप ये टेबलेट ट्रेटमेंट करती है इसका यूजय helemaal का कैसे काम करेगा। गौनकोशा इस वीडयो में सेर कुरूंका ताकि आपको इस टेबलेट के बारे में संपुंध जानकारी मिल सके तो ये वीडियो केवल एंद केवल मेडिकल इस्टूडेंग और हेल्थ केर इस्टूडेंग के एजूकेशन परपस के लिए तो कोई भी मेडिसेंस या कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर के सलाई जरूर ले वीडियो को में स्टार्ट करते हैं एक छोट असा इंट्रो के बाद कि एक एक जो जेप 10 एमजी टेबलीट जोकी बनाई जाती है संद फार्मासिटिक का इंडेश्टेट एल्टेडिक के दुवारा बनाई जाती है ओकजा जैपिन 10 एमजी रहता है और 120 रुपे का ये पूरा इस्ट्रिप रहता है ये टेबलेट जोके टेटमेंट करती है सौट्टम एंजाइटि और एल्कॉल विड्रॉल का ये टेटमेंट करती है अगर आप इसको ज़्यादा ले रहे हो तो को साइड विपेट हो सकता है जैसे कि सूजन आ सकती है नोजी आ हो सकता है रैसर्स हो सकते है तो जब भी इसको ले तो डॉक्टर के सला से ले से गाबा को सप्रस कर देता है अब नॉर्मल एन एक्सेसिव एक्टिविटी जो की नर्व सेल से ब्रेन तक होती है जिससे कंट्रोल होती है एंजाइटी वगरा तो ऐसे काम करती है टेबलेर तो इस टेबलेट के बारे में अगर आपको कुछ की भी डाउट रहे हैं तो कॉ मिलते हैं नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखी